हेलो एवरीवन, देखिए सबसे पहले तो थोड़ा सॉरी, वीडियो बहुत टाइम बाद आ रहा है। एक्चुअली कुछ मलेरिया टाइप हो गया यार, थोड़ा तबीयत सही नहीं है। अभी थोड़ा लगा कि हाँ वीडियो बनाने की कंडीशन में आ गया हूँ तो बना रहा हूँ। देखिए एक चीज़ ऐसा है कि एक जो टॉपिक था जो मैंने बताया था उसमें कुछ अपडेशन की ज़रूरत है, कुछ चीज़ अपडेट करना है, तो अपन वो चीज़ पहले देखते हैं, फिर मैं आगे के टॉपिक्स कवर करूँगा, राइट। क्योंकि जो चीज़ अगर जिसमें कुछ मिस्टेक है उसको अगर सुधारा नहीं गया है तो वो प्रॉब्लम वाली बात है, सबसे पहले उसको सुधारना ज़रूरी है, राइट। ऐसा है कि ये plane था एक वन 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 जिसके मिलर इंडाइसेस है वो मैंने ड्रॉ कर दिया, राइट। तो तुमको दिख रहा है ये जो रेड कलर का है ये वो गिवन plane है। अब ऐसा है इलेवंथ क्लास में आपने एक फॉर्मूला पढ़ा था, X upon A plus Y upon B plus Z upon C is equal to one. Eleventh या ट्वेल्थ क्लास में कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में आता है। This is basically the equation of a plane whose intercepts are A B C, right. अब ये जो अपना गिवन plane है ट्रेंगल, इसके इंटरसेप्ट जो है वो सब वन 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 है। जैसे ये वाई कोऑर्डिनेट हो गया ज़ीरो वन ज़ीरो, ठीक है। यहाँ जेड पे अगर बात करूँ तो ज़ीरो ज़ीरो वन, अगर यहाँ एक्स पे बात करूँ तो वन ज़ीरो ज़ीरो, तो ये ए बी सी की वैल्यू क्या है वन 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 है। तो plane की इक्वेशन आ जाएगी X plus Y plus Z is equal to one, या इस वन को इस तरफ ले जाएं तो X plus Y plus Z minus one is equal to zero, right. ये अपने गिवन plane की इक्वेशन आ गई है। अब इस plane के अगर मैंने तुमसे पूछा कि डिस्टेंस क्या है, किस पॉइंट से, ओ पॉइंट से, ओ पॉइंट क्या है ओरिजिन, तो वो कैसे पता करोगे? तो भैया इसका भी एक फॉर्मूला होता है, ठीक है, ये भी ट्वेल्थ क्लास का ही फॉर्मूला है। ये सब याद रखने की ज़रूरत नहीं, मैं कुछ चीज़ आपको समझाना चाहता हूँ वो बता रहा हूँ। एक फॉर्मूला होता है A X one plus B Y one plus C Z one plus D upon under root of A square plus B square plus C square, इसका मॉड, ठीक है। ये फॉर्मूला ऐसा है कि X one Y one Z one वो गिवन पॉइंट होंगे जिससे आप plane की डिस्टेंस कैलकुलेट कर रहे हो, और ए बी सी क्या है, ये जो plane में एक्स वाई जेड के कोफिशिएंट्स लिखे हैं ना वो ए बी सी है, राइट। मतलब एक्स का कोफिशिएंट क्या है वन है, वाई का कोफिशिएंट क्या है वन है, जेड का कोफिशिएंट क्या है वन है, तो यहाँ पे ए बी सी वन हो गया, और ये डी जो है वो ये कांस्टेंट होता है, राइट। तो उस हिसाब से इस फॉर्मूले में अगर अपन वैल्यूज पुट कर दें और गिवन इक्वेशन में, तो अपने को दिखेगा कि ए इंटू एक्स वन मतलब one into zero, X one जो है वो ज़ीरो है, तो one into zero plus one into zero plus C मतलब वन इंटू फिर Z one zero plus D, तो डी दिख रहा है कि ये माइनस वन है, तो plus minus one divided by under root of A B C की वैल्यू मैंने बताया था, एक्स वाई जेड के कॉफिशिएंट क्या है वन वन वन, तो दिख रहा है नीचे क्या आ जाएगा रूट थ्री आ जाएगा। तो ओवरऑल इसकी वैल्यू क्या आई वन बाय रूट थ्री, या मैं ऐसा बोल दूँ कि पॉइंट फाइव सेवन सेवन, ये वैल्यू निकल के आई है, राइट।
मतलब ऐसा है कि ओरिजिन से इस plane की जो डिस्टेंस होगी वो होगी पॉइंट फाइव सेवन सेवन पे, ठीक है। अब भैया ऐसा है, अगर मैंने तुमको ये बोला कि ये जो plane था, मतलब ये जो अपन ने क्यूबिक यूनिट सेल बनाया है, इसका जो डायगोनल है, ठीक है, जैसे मान लो मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ एक डायगोनल, ये मान लो ये रहा एक डायगोनल, ठीक है, तो इस एक मेन डायगोनल की जो लेंथ है वो तुमको पता है कितनी निकल के आती है, रूट थ्री ए निकल के आती है क्या, वेयर ए क्या है, A is edge length of this unit cell. जैसे मान लो ये इसकी यूनिट सेल की एज लेंथ है, ठीक है, बॉडी का डायगोनल है ना, रूट थ्री ए निकल के आएगा, पाइथागोरस थ्योरम वगैरह लगाएँगे, ठीक है। फेस का डायगोनल होता रूट टू ए निकल के आता। ए मैंने क्या बोला, अपन सब अभी वन ले रहेंगे, ठीक है, सबको वन ले लिया, यूनिट में ही कैलकुलेट कर रहे हैं क्योंकि ये तुमने one zero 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 one zero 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 one रखा है, मतलब तुमने उसको भी वन मान लिया। तो ओवरऑल ये कितनी निकल के आई, रूट थ्री निकल के आई क्या। इसका जरा हाफ करोगे तो क्या मैं बोल सकता हूँ, अगर मैंने इसका हाफ किया तो मैं डायगोनल के एकदम मिड में पहुँच जाऊँगा, मेन डायगोनल के। तो इसका हाफ मतलब कितना आएगा, रूट थ्री बाय टू आएगा क्या। रूट थ्री बाय टू की वैल्यू पॉइंट एट सिक्स सिक्स होती है क्या, समझ में आया, पॉइंट एट सिक्स सिक्स होगी। अब तुम एक चीज़ समझो कि ये जो पॉइंट था, मैं ये बताना चाह रहा था कि जो अपना ये जो गिवन plane है रेड कलर का, ओरिजिन से उस रेड कलर के plane की डिस्टेंस है पॉइंट फाइव सेवन सेवन, ये तुमने देखा। जबकि जो इस मेन डायगोनल का सेंटर है, या मैं बोल दूं कि इस पूरे, अ, अपने क्यूब का जो सेंटर है वो ओरिजिन से दिख रहा है पॉइंट एट सिक्स सिक्स वाली जगह पे आएगा, ठीक है। मेन डायगोनल का जो सेंटर आएगा वही होगा, ठीक है। यहाँ तक की बात क्लियर है क्या? तो अब मैं ये तुमको पॉइंट ये बोलना चाह रहा हूँ कि ये जो सेंटर है ना वो इस रेड plane पे लाई नहीं कर रहा है। ये ऐसा कुछ हो रहा है कि पॉइंट तुम्हारा ये रहा और जो तुम्हारा वो plane है वो उससे दूर है। ऊप-, समझ पा रहे हो क्या? अरे जो बोल रहा हूँ वो इमेजिन कर पा रहे हो? और देखो ये जो मैंने कॉन्सेप्ट अभी बताया ना, तो इसको तुम ना वो जो इंटरप्लेनर स्पेसिंग का फॉर्मूला होता है d is equal to A upon under root, uh, H square plus K square plus L square, उससे भी समझ सकते थे। उससे भी तुम्हारा जो आंसर आएगा ना वो निकालोगे तो ये वन बाय रूट थ्री ही निकल के आना है उससे भी, ठीक है। मतलब तुम ऐसे समझ लो कि दो plane एज्यूम करो, एक तो ये गिवन plane और एक plane ओरिजिन, मतलब एक plane ऐसा लिया तुमने जो सेम ट्रेंगल के पैरेलल है, इस अपने ट्रेंगल के पैरेलल ही है, बस ओरिजिन उसके ऊपर एक पॉइंट है, राइट, ठीक है, समझ में आया। और देखो तुमको क्लियरली इमेजिन करवाने के लिए ये एक मॉडल बना रखा है, इसकी हेल्प से तुम समझ सकते हो। जरा यहाँ पे फोकस करो।
इस मॉडल में ऐसा है कि ये देखो, ये अपना वन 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 plane है, ठीक है। उसको जब मैंने डाला तो तुमको दिख रहा है कि सेंटर यहाँ कहीं है, ठीक है, और वो जो वन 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 plane है वो तुमको दिख रहा है कि वो नीचे की तरफ है, ठीक है। मतलब कुल मिला के बात ये है, जो वन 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 plane है उसके ऊपर सेंटर नहीं है, ये बात ध्यान रखो। और सेंटर नहीं है तो जो बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक के सेंटर में जो एटम है वो भी इस plane पे नहीं होगा। समझ में आया, राइट। अब देखो ये कंसेप्ट मैंने यहाँ क्यों सिखाया, उसका रीज़न ये है कि मान लो अगर ये BCC plane होता, ठीक है, मतलब बॉडी सेंटर क्यूबिक अपना एक structure है, तो उसमें क्या होता है, तुमको एक चीज़ पता है कि सारे कॉर्नर्स पे एटम्स होते हैं, राइट। तो सारे कॉर्नर्स पे मैंने एटम बना दिए, आठ कॉर्नर पे आठ एटम, ठीक है। उसके साथ साथ उसके साथ साथ क्या बॉडी के सेंटर में भी एक एटम होता है? इसको किसी और कलर से दिखा देते, वाइट कलर से, बोलो होता है क्या? अब पॉइंट ये है कि भैया वो जो बॉडी का सेंटर है, क्योंकि वो इस गिवन plane पे लाई नहीं कर रहा है, ये बात अभी अपन ने कर ली, मैंने तुमको समझाया क्यों नहीं लाई कर रहा है, ठीक। तो भैया जब अपन planar density कैलकुलेट करेंगे, मान लो मैंने तुमसे बोला कि इन वन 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 इन BCC इसकी planar density कैलकुलेट करके बताओ, तो planar density का फॉर्मूला होता है number of atoms on a plane divided by length of area of that plane. अब जब नंबर ऑफ एटम्स तुम कैलकुलेट करोगे तो ऐसा है कि कॉर्नर्स के तीन एटम लाई कर रहे हैं, ये फर्स्ट, ये सेकंड और ये थर्ड, ये तीन एटम इस गिवन रेड plane पे लाई कर रहे हैं। और अपना जो रेड plane है वो भैया 60 डिग्री एंगल बना रहा है, इक्विलेटरल ट्रायंगल है ना, तो एक एंगल कितना होगा 60 डिग्री। तो तीन एटम का कितना पोर्शन आ रहा है 60 डिग्री, मतलब 60 बाय थ्री सिक्सटी करो, कितना आ रहा है वन बाय सिक्स, सही है क्या? तो भैया तीन एटम का वन बाय सिक्स पोर्शन, मतलब एक एटम का वन बाय सिक्स पोर्शन इस गिवन plane पे लाई कर रहा है, राइट। प्लस में मैंने जो पहले कंसेप्ट बताया था उसमें ये बोल दिया था कि भैया ये जो सेंटर वाला बॉडी के सेंटर का एटम है उसको भी कैलकुलेट करना है, बट तुमने अभी देखा बॉडी के सेंटर वाला जो एटम है वो इस गिवन plane पे लाई ही नहीं करने वाला, तो भैया ये जो सेंटर का एटम है इसको आप कंसिडर नहीं करने वाले हो, ठीक है। तो बस थ्री बाय सिक्स मतलब इस केस में जो नंबर ऑफ एटम्स है जो plane पे मौजूद है वो कितने, वन बाय टू, राइट। और डिवाइडेड बाय plane का जो एरिया है वो तो क्लियर है यार, इक्विलेटरल एंगल है तो root three by four side का स्क्वायर, साइड जो आएगी वो रूट टू ए निकल के आ जाएगी, राइट। कैसे रूट टू ए निकल के आ रही है? ये कोई भी ट्रेंगल की एक एज ले लो, ये ट्रेंगल की बॉटम एज लेते हो तो वो बॉटम एज जो है वो फेस का डायगोनल बनेगा, जो बॉटम का फेस है उसका डायगोनल है, और फेस के डायगोनल की लेंथ आती है रूट टू है, ठीक है। सब मैं बता रखा हूँ ऑलरेडी। अब इस हिसाब से इसको कैलकुलेट कर लो यार, तो तुम्हारा आंसर आ जाएगा। कितना आ रहा है, one by two और ये फोर ऊपर आ जाएगा divided by root three into two a square, right. Two से टू और ये फोर कट गया, one upon root three a square, right. ये फाइनल आंसर है, ठीक है। तो ये चीज़ इम्प्रूव कर लेना, सुधार लेना। और ऐसा है कि अगर मान लो अभी अपन ने कौन सा plane दिया था, वन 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 plane दिया था, ठीक है। अब एक plane में बना रहा हूँ BCC में ही वन वन ज़ीरो बना रहे हैं, राइट। मतलब मैंने तुमको बोला वन वन ज़ीरो इन BCC, इसका जो मैं पहले बताया था वही चलेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ये एकदम करेक्ट है। बस समझाने के लिए बता रहा हूँ कि तुम्हारा कन्फ्यूजन रिमूव हो जाए, ठीक है। अब ऐसा है वन वन ज़ीरो ड्रॉ करना है तो एक्स में डायरेक्ट ड्रॉ कर देता हूँ यार, वो तुमको सब पता है कैसे ड्रॉ करते हैं, ये सब मैं बता रखा हूँ ऑलरेडी, ठीक है। ऐसा कुछ आएगा वन वन ज़ीरो जो plane आएगा, ठीक है। चाहे तो उसको अपन कलर भी कर सकते हैं, कलर की अपने पास कमी कभी नहीं होती है भैया, तो कलर डाल देते हैं इसमें, ठीक है। अब देखो अगर ये plane के बारे में बात करें तो ये plane एकदम मिड में लाई कर रहा है, ठीक है। तुम इसकी भी डिस्टेंस वगैरह कैलकुलेट करके देख सकते हो, देखना चाहो तो। ये एकदम मिड में, तो भैया अगर इस केस में बात करें तो जो बॉडी के सेंटर में एटम आएगा वो बिल्कुल इस plane पे लाई करेगा, ठीक है। और बाकी ये चार कॉर्नर्स पे चार एटम होंगे, दूसरे पे भी बना सकते हो बट वो दूसरे वाले जो है वो अपने इस गिवन plane पे होंगे नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो मैं वन वन ज़ीरो plane दिखा रहा हूँ, ठीक है। उसको जब अपन डालेंगे, देखो जरा, ये one one, one one zero plane था, इसको जब मैंने डाला तो तुमको दिख रहा है कि ये एकदम सेंटर में आ रहा है। तो इस केस में जो सेंटर पे एटम होगा वो इस plane पे लाई कर रहा होगा। समझ में आया क्या? अरे पूरा कंसेप्ट क्लियर है क्या? तो इस केस में अगर तुम planar density कैलकुलेट करते हो तो भैया टोटल कितने एटम आ रहे हैं? एक, दो, तीन, चार, और हर एटम जो है 90 डिग्री एंगल बना रहा है उसका पोर्शन plane पे, मतलब 90 बाय थ्री सिक्सटी मतलब वन बाय फोर, तो वन बाय फोर उनका एरिया प्लस बॉडी वाला जो है वो पूरा वन इस plane पे ही लाई करेगा, डिवाइडेड बाय इसका एरिया कैलकुलेट करोगे कितना आ जाएगा, जो भी इसकी लेंथ आ गई ए यूनिट सेल की एज लेंथ, और ये ऊपर वाला डायगोनल जो है वो रूट टू ए आ जाएगा, तो A into root two A, right. इसको कैलकुलेट कर लो, जो भी आ रहा है two upon root two A square, मतलब ओवरऑल ये आ जाएगा root two upon A square. तो ये तो पहले भी अपन कैलकुलेट कर चुके हैं, ठीक है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं थी, सिर्फ मैंने यहाँ रिलेट किया कि वो जो बॉडी सेंटर्ड वाला आइटम है वो किस जगह पे लाई कर रहा है, ये चीज़ तुमको समझ में आना चाहिए clearly. So I hope that आपको ये कंसेप्ट समझ में आया होगा, ठीक है। और ये चीज़ थी जो इम्प्रूव करना थी, अब ऐसा है इम्प्रूव करना इंपॉर्टेंट है, ठीक है, मिस्टेक हर किसी से होती है यार, ज़रूरी है कि आप उसको इम्प्रूव कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो मिलते हैं अपन नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, खुश रहो, मस्त रहो।